Hello everyone, welcome to Satyam Classes इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो हमारी test series है इसको submit करने के बाद हमारे जो questions सही हो रहे हैं गलत हो रहे हैं वो कैसे पता चलेगा तो भई अगर आपने enroll करा लिया है तो आपको store section में देखेगा और नई enroll करा है तो आपको ऐसे देखेगा आप उसमें content में जाएंगे और यहाँ पर attend का option आ रहा है आपने attend किया ठीक है देखो attend करने के बाद यह जो आपको दिख रहा है विव रिपोर्ट इस पर click कीजिए click करने के बाद आपको यहाँ पर दिख रहा है न यह total चीजे इसको थोड़ा सा नीचे ले जाना है आपको ठीक है और देखो यहाँ पर कहा है sectional summary मतलब किस section में आपके कितने score बने हैं यह आपको यहाँ से दिखेगा तो इस पर आपको click करना है ठीक है देखो English में three questions हही थे आप देखो यहाँ पर English का question का दिखा रहा है तीन सही थे दो गलत थे बाकी participate नहीं किया गया थे ठीक है अब किस subject में कितने questions बने या कौन सा question wrong हुआ है वो आपको देखने के लिए just a minute wait करेंगे ठीक है आप देख सकते हैं यहाँ पर comparison दिखा रहा है English का ठीक है and यहाँ पर with solution आप जब solution में जाएंगे नीचे तो आपको दिखेगा देखो यह solution है ठीक है कौन से आपके गलत हुए यह तो सही था मेरा तो इसलिए यहाँ पर दिखा रहा है दूसरा देखे यहाँ पर दूसरा मेरा गलत था मतलब मैंने at random किया था जल्दी जल्दी में so भाई यह दूसरा गलत था तो यह red दिखा रहा है उपर वाला green दिखा रहा है इसी तरह से next आप करोगे तो फिर से मेरा तीसरे में यह सही था और यही मैंने किया भी था फिर देखो चौते में मैंने इसको गलत किया था कि गलत आपको सही है सात्वे में अब इसके बाद मैंने अटेम्ट ही नहीं किया था तो जो सही रहेगा वही आपको green कर देगा so कर देगा अब सवाल अपता है सर हिंदी में कहां से देखे तो हिंदी में यहां से देखेंगे मतलब एक simple सा concept है आपको समझने की जरूरत है क्या की सर एक काम कर सकते हैं कि अगर हम यहां पर web report में जाएं तो हमें क्या करना है attempt करने के बाद यह चीज आपको देखेगे web report में जाएगे इस तरह से आपका यह खुलेगा उसके बाद आप sectional summary में जाएंगे sectional summary में जाएंगे ठीक है उसके बाद सब से नीचे जाएंगे आप एकदम finally और यहां पर web solution में जाएंगे इस पर click करेंगे and उसके बाद आपका जो question गलत आपने किया होगा वो भी दिखेगा उसको red करके दिखाएगा और उसका कौन सा answer सही होगा वो green करके दिखाएगा तो इस तरह से बहुत से बच्चे परिशान थे कि सर कौन कौन सा section अमारा किस में कितना number मिला है यह कैसे दिखेगा तो आप यहां देख सकते हो जैसे मालो मैंने EBS पर click किया तो मैंने EBS attempt नहीं किया था क्योंकि मैंने तीनी question चार question किये थे तो जो मैंने attempt नहीं किया था उस